कि आज का जो हमारा UNIT 4 है ELECTRONIC SPREADSHEET, तो इसके अंतर्गत हम जो है क्या-क्या पढ़ेंगे। तो सबसे पहला चीज़ देखते हैं लर्निंग आउटकम्स क्या है, create a spreadsheet, spreadsheet कैसे क्रिएट किया जाता है। देन उसके बाद introduction to spreadsheet application, application यानी इंट्रोडक्शन आपको पहले जानना है कि spreadsheet application होता क्या है, क्या-क्या यूजेस होता है। देन उसके बाद Starting a spreadsheet, spreadsheet को हम स्टार्ट करके देखेंगे, उसमें कौन-कौन सा इंटरफेस होता है, सारे इंटरफेस के बारे में हम जानेंगे। नेक्स्ट हमारा काम रहेगा parts of a spreadsheet, spreadsheet के कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं उसके बारे में जानना है। फिर उसके बाद नेक्स्ट जो रहेगा Worksheet row and column, यानी Worksheet के अंतर्गत रो एंड कॉलम्स होते हैं, हम देखेंगे क्या होता है। फिर उसके बाद सेल्स और Cell का एड्रेस क्या होता है, जिसको सेल रेफरेंस बोला जाता है। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे कि वो है Range of cell, कि Cell का Range क्या होता है और कहाँ कहाँ पे कौन कौन से Cell के Range होते हैं उसके बारे में जानेंगे। फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इसी Cell Range के अंतर्गत column range, row range and row and column range के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज हमें एकदम बेसिक जानेंगे, क्योंकि आपकी बुक के हिसाब से तो ये अगर फर्स्ट डे हम इतना सारा स्टडी करेंगे टाइम लगेगा। तो हमारा जो आज मेन फंक्शन रहेगा, हम पहले spreadsheet के बारे में जानेंगे होता क्या है, स्टार्ट करेंगे और उसके सारे इंटरफेस के बारे में जानेंगे। तो हमारा जो बेसिक काम रहेगा आज का, जो पहले हमको उसको एप्लीकेशन को आइडेंटिफाई करना है, जैसे हमने इससे पहले यूज़ किया था वो था लिब्रे ऑफिस राइटर। तो राइटर का काम क्या होता है, जब भी कोई एप्लीकेशन टाइप करना है, हो सकता है कि कोई आप क्वेश्चन पेपर बनाना है, कोई आपको कहीं पे नोटिस देना है, तो आप किसका यूज़ करेंगे, लिब्रे ऑफिस राइटर का यूज़ करेंगे। लेकिन जब बात करते हैं कि लिब्रे ऑफिस ELECTRONIC SPREADSHEET का यूज़ आप कहाँ पे करेंगे, तो पहले इसके बारे में जान लेते हैं ये होता क्या है और इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे किया जाता है। तो मैं डायरेक्टली आ जाता हूँ बुक में। तो आपका बुक का जो यूनिट नंबर 4 है वो है ELECTRONIC SPREADSHEET। तो सबसे पहला इंट्रोडक्शन दे, देख लेते हैं। In our daily life और a work space work place we have to perform a various calculation. जैसे अगर हम अगर कहीं पे काम करते हैं तो हमको वहाँ पे क्या करना पड़ता है, कैलकुलेशन करना पड़ता है अलग अलग टाइप के। और various method are used to depending on the nature of the calculation. और जो आप जो कैलकुलेशन करते हो वो हो सकता है कई तरीके का यूज कर सकते हैं। वी यूज our finger और mental calculation to perform the simple calculation. जब छोटा या कोई ऐसा कैलकुलेशन है जिसको हम इजीली आइडेंटिफाई क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं, तो फिंगर यूज करते हैं, या फिर अपने माइंड में क्या कर लेते हैं, कैलकुलेट करके उसको कैलकुलेशन को परफॉर्म किया जाता है। And use the calculator for the long calculation, या फिर कोई बहुत बड़ा अगर कैलकुलेशन रहेंगे तो कैलकुलेटर का यूज करते हैं।
तो in science and the engineering scientific calculator are used to perform a complex calculation. आपको मालूम होगा कि जो इंजीनियरिंग करते हैं या साइंस बैकग्राउंड में जो रहते हैं उनको आप देखेंगे कि उनके पास एक डिफरेंट टाइप का कैलकुलेटर रहता है जिसको बोला जाता है साइंटिफिक कैलकुलेटर। उसमें क्या होता है, जो आपका मैथमेटिकल फॉर्मूला है, कई सारे जो साइंटिफिक जो कैलकुलेशन रहता है उसको करने के लिए क्या किया जाता है, साइंटिफिक कैलकुलेटर का यूज़ किया जाता है। जैसे हमारे पास जो रहता है वो क्या है, नॉर्मल कैलकुलेटर, आपने दुकान में देखा होगा, शॉप में देखा होगा, वो नॉर्मल कैलकुलेटर होता है। लेकिन जब आपको किसी स्पेशल जैसे मैथमेटिकल फार्मूला के लिए आप अगर कोई कैलकुलेटर यूज़ करते हैं तो उसके लिए आपको कौन सा कैलकुलेटर यूज़ करना पड़ेगा, उसके लिए आपको साइंटिफिक कैलकुलेटर यूज़ करना पड़ेगा। Spreadsheet application is tool which is used to perform all kind of calculation easily and आप उससे क्या कर सकते हैं, जो आपके पास जो कैलकुलेटर है, ठीक है, जैसे अभी हम पढ़ रहे हैं ELECTRONIC SPREADSHEET का, तो ELECTRONIC स्प्रेड्स के SPREADSHEET के थ्रू भी आप क्या कर सकते हो, कैलकुलेशन कर सकते हो, वो भी बहुत ही इजी और एक्यूरेट। एक्यूरेट का मतलब एकदम हंड्रेड परसेंट सही, ठीक। जैसे मैं अगर हमारे ह्यूमन को बोला जाए तो एक कोई कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन रहेगा तो उसको करने में उसको क्या हो सकता है कि उसमें मिस्टेक हो सकता है या फिर टाइम लग सकता है। लेकिन अगर हम ELECTRONIC SPREADSHEET का यूज़ करते हैं तो हम क्या कर पाएंगे, इजीली इसको परफॉर्म कर पाएंगे। तो पहले हम समझ जाते हैं SPREADSHEET होता क्या है, फिर उसके बाद ELECTRONIC SPREADSHEET के बारे में जानेंगे। तो SPREADSHEET के बारे में देखा लिखा है, देखिए, in your childhood you might have used a special notebook with small cells mark with the row and column. जैसे आपने देखा होगा जो nursery P P one, P P two, class one पढ़ते हैं, उनका जो मैथमेटिकल मैथमेटिक्स का जो नोटबुक रहता है उसको आपने देखा होगा कि उनका जो मैथमेटिक्स का जो नोटबुक रहता है उसमें रोस एंड कॉलम होते हैं, बॉक्सेस बना रहता है, ताकि जो आ, उसको क्या कर पाए इजी, वो अब वो सीखेगा क्या, नंबर को सीखता है जनरली वन टू थ्री फोर फाइव, तो उसको बॉक्सेस दिए रहते हैं ताकि उस नंबर को वो क्या कर पाए, सीक्वेंस में लिख सके, ठीक। या फिर वो टेबल अगर लिखता है टू का टेबल, थ्री का टेबल, तो वो क्या कर पाए, रो एंड कॉलम में इजीली उसको क्या कर पाए, लिख पाए। तो इसलिए उसको क्या प्रोवाइड कराया गया रहता है, मैथमेटिक्स का जो नोटबुक होता है उसमें बॉक्सेस होते हैं। तो यही जो आप बॉक्सेस देखते हैं वो एक्चुअल में क्या है, SPREADSHEET कहलाता है। तो SPREADSHEET किसको बोला जाएगा, जब भी कोई क्या हो रो एंड कॉलम के कॉम्बिनेशन से जो Cell बनेगा उसको क्या बोला जाएगा, उसको बोला जाएगा SPREADSHEET. तो यहाँ पे दिया है spreadsheet is a long sheet of the row row and column on the computer screen to do the data analyze and calculation. अब देखिए कंप्यूटर में जो रो एंड कॉलम से जो बॉक्सेस बना रहेगा उसका काम क्या रहेगा, मैथमेटिकल कैलकुलेशन को कर सकते हो। जबकि आपको मालूम होगा कि एम एस वर्ड में हम जो टाइप करते हैं उसका यूज आप मैथमेटिकल कैलकुलेशन के लिए नहीं कर सकते। वहाँ पे आप फिफ्टी प्लस फिफ्टी को ऐड नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ पे फार्मूला काम नहीं करता है। लेकिन आपको फार्मूला का अगर आपको मैथमेटिकल कैलकुलेशन यूज करना है तो आपको ELECTRONIC SPREADSHEET यूज करना पड़ेगा, ठीक।
तो अब देखते हैं spreadsheet इसे, यहाँ पे हम समझ गए कि क्या होते हैं, combination and row and column का क्या होता है, एक सीट होता है। In other word spreadsheet is grid. Grid का मतलब होता है वही बॉक्सेस होता है, which is the interactive manage and organise data in the row and column. जो क्या करेगा, डेटा को रो एंड कॉलम में क्या करेगा, ऑर्गेनाइज करने का काम करता है। ठीक, तो इस तरीके से हमने समझा कि जो आपने जो डेटा को हम क्या करेंगे, रो एंड कॉलम में ऑर्गेनाइज करेंगे तो उसको क्या बोला जाएगा, spreadsheet बोला जाएगा। और आप जानते हो कि computer is a electronic device, so जितने भी काम कंप्यूटर में किया जाएगा वो क्या कहलाएगा, electronic spreadsheet. ठीक, तो जनरली आपने देखा होगा जो भी काम कंप्यूटर से किया जाता है उसको इलेक्ट्रॉनिक या फिर डिजिटल बोला जाता है। इससे पहले हम डिजिटल डॉक्यूमेंटेशन पढ़ा था। ठीक, आप कॉपी या फिर आप बुक में आप जो कॉपी में लिखते हैं वो भी डॉक्यूमेंट है, लेकिन वो डिजिटल नहीं है। ठीक, लेकिन कंप्यूटर के थ्रू जो काम किया जाएगा या फिर उसको डिजिटल बोला जाएगा या फिर उसको इलेक्ट्रॉनिक बोला जाएगा। तो यही चीज़ यहाँ पे आपको समझना है कि डिजिटल होगा या फिर इलेक्ट्रॉनिक होगा। तो यहाँ पे इसको बोला गया electronic spreadsheet, क्योंकि ये जो है जितने भी काम किए जाएंगे वो किसके थ्रू किए जाएंगे, कंप्यूटर के थ्रू किए जाएंगे। अब यहाँ पे यही सारा चीज़ दिया गया है कि हम क्या कर सकते हैं, डेटा को रो एंड कॉलम में ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। ठीक, और इसलिए ये जो यहीं पे दिया हुआ it is also called electronic spreadsheet, इसलिए इसको electronic spreadsheet बोला गया है क्योंकि ये किसके थ्रू किया जा रहा है, कंप्यूटर के थ्रू किया जाता है। It is use to manage financial and accounting documents, यानी फाइनेंशियल में क्या होता है, जहाँ पे फाइनेंस से रिलेटेड वहाँ पे मनी से रिलेटेड क्या किया जाएगा कि कोई ना कोई कैलकुलेशन किया जाएगा। अकाउंटिंग में भी देखे होंगे कि कैलकुलेशन किया जाता है, तो इसलिए इसका यूज़ कहाँ पे किया जाता है, डिजिटल जो है finance and accounting document create करने में किया जाता है। साथ ही साथ क्रिएटिंग डाटा रिपोर्ट, फिर generating invoice and data analyse from the scientific and statistical research. जैसे आपने देखा होगा कोई कंपनी रहता है वो हर साल क्या करता है, एक साल के एंड में इनवॉइस जारी करता है कि उसके एक साल में उन्होंने कितना इन्वेस्ट किया, कितना प्रॉफिट किया। तो ज, उसको क्या करने के लिए या फिर वो creating a data data report, एक साल में रिपोर्ट जनरेट करता है, इनवॉइस जनरेट करता है, तो उसके लिए भी वो किसका यूज़ कर सकता है, electronic spreadsheet का यूज़ कर सकता है। ठीक, यहाँ पे दिया गया है electronic spreadsheet software can also store the manipulate, create and graphical representation of data. हम देखेंगे कि हम अपने डेटा को कैसे ग्राफिकल वे में शो कर सकते हैं। तो ये केवल डेटा को स्टोर ही नहीं करता, उसको मैनिपुलेट करने का मतलब कल के दिन में अगर आप चेंज करना चाह रहे हैं तो उसको भी चेंज किया जा सकता है। साथ ही साथ आपके पास जो डेटा है उसको ग्राफिकल वे में भी रिप्रेजेंट किया जा सकता है। ठीक, तो ये इंपॉर्टेंट आज का जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसी के बेसिस पे हमको सारे चैप्टर को हम अगर हमारे पास जो डेटा है उसको ग्राफिकल वे में कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं उसके बारे में भी जानेंगे। Next, user can enter data into the spreadsheet, do the formatting, calculate and analyse the data decision making before user data spreadsheet.
Data spreadsheet package also provide the built-in formulas and function for the common mathematical, financial, statistical and spreadsheet and logical operation is a very sophisticated manner. देखिए जो है जो ELECTRONIC SPREADSHEET होता है उसके अंदर कई सारे जो है पहले से फार्मूला होते हैं जिसका यूज हम जो है mathematical, financial, statistical, logical operation को परफॉर्म करने के लिए कर सकते हैं। हम देखेंगे कौन-कौन से मैथमेटिकल फार्मूलाज होते हैं, कौन-कौन से स्टैटिकल फार्मूलाज होता है, लॉजिकल फार्मूला होता है। बहुत ही सिंपल चैप्टर है, यूज करेंगे तो आपको जैसे जैसे यूज करते जाएंगे आपको यूज करने में आपको इजी होगा और आप इसको इजीली क्या कर पाएंगे, परफॉर्म कर पाएंगे। फिर उसके बाद as spreadsheet become a larger then become a difficult to manage to handle the increase the size of the spreadsheet, the concept of workbook was identified. हम देखेंगे वर्कबुक क्या होता है। अभी मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा कि जब हमारे पास बहुत सारे क्या हो जाते हैं, spreadsheet हो जाते हैं, तो spreadsheet को मैनेज करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, वर्कबुक के थ्रू उसको आइडेंटिफाई किया जा सकता है। तो libreoffice calc, देखिए लिब्रे जो हम जो अभी ELECTRONIC शीट पढ़ेंगे उसका नाम क्या है कि libreoffice calc। जैसे माइक्रोसॉफ्ट का क्या होता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल होता है, वैसी जो है लिब्रे ऑफिस का जो ELECTRONIC SPREADSHEET है उसका नाम है libreoffice calc। It is use to perform a following activities. अब इसके अंतर्गत क्या कर, क्या किया जा सकता है, टेबुलेशन ऑफ डाटा, डेटा को टेबल के फॉर्म में स्टोर किया जा सकता है। साथ ही साथ जो है सिंपल मैथमेटिकल कैलकुलेशन किया जा सकता है कि हम उसमें जो डेटा है उसके साथ कैलकुलेशन कर सकते हैं। देन उसके बाद complex calculation using formula and function. अगर आपके पास कोई बहुत बड़ा कैलकुलेशन है तो उसको फार्मूला या फंक्शन के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, परफॉर्म कर सकते हैं। फिर उसके बाद arranging data in ascending and descending order, जिसको सॉर्टिंग बोला जाता है कि आप डेटा को आप चाहते हो कि सबसे बड़ा डेटा ऊपर आए, फिर उसके बाद छोटा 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 ऐसे करके अरेंज करना चाह रहे हैं, या फिर छोटा, फिर जैसे आप असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में यूज करते हो मैथ्स में, वैसे ही आप डेटा को यहाँ पे थ्रू द वन क्लिक आप क्या कर सकते हो, डेटा को अरेंज किया जा सकता है असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर में। Next, filtering the required data. अगर आप फिल्टर करना चाह रहे हो कि आप देखना चाह रहे हो कि सपोज हमने स्टूडेंट का क्या बनाया, रिजल्ट बनाया, आप देखना चाह रहे हो कि कितने लोगों का 90% से अबव आया, तो केवल 90% से अबव वाले को देख सकते हो, ठीक। तो आप चाहते हो कि डेटा को आप फिल्टर करना चाह रहे हो तो वो भी किया जा सकता है। Checking the validity of data, कि डाटा के वैलिडिटी को आप चेक कर सकते हो कि यहाँ पे केवल नंबर टाइप होना चाहिए तो नंबर के जगह दूसरा टाइप करेंगे तो होगा ही नहीं, ये भी किया जा सकता है। जबकि एम एस वर्ड में कहीं पे भी कुछ भी टाइप कर सकते हैं, नंबर भी टेक्स्ट भी टाइप किया जा सकता है। यहाँ पे डेटा के ऊपर वैलिडेशन लगाया जा सकता है। Next, protection of data using password. कोई भी अगर यूजर आपके spreadsheet में इंटर करता है और कोई डेटा डिलीट करना चाहता है तो वो डिलीट नहीं कर पाएगा जब तक उसमें आप पासवर्ड ना डालें। तो पासवर्ड के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, spreadsheet को प्रोटेक्ट भी कर सकते हो। Next, saving for फ्यूचर यूज, आप इसको फ्यूचर के लिए क्या करके रख सकते हो, सेव करके भी रखा जा सकता है। ठीक, तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए गए ELECTRONIC SPREADSHEET के, इसको आपको याद रखना है। ठीक, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल भी एक क्या ELECTRONIC SPREADSHEET है। उसके अलावा जो है libreoffice calc भी क्या है, ELECTRONIC SPREADSHEET है। फिर उसके अलावा ओपन ऑफिस Calc भी ELECTRONIC SPREADSHEET है। फिर उसके बाद एप्पल इन नंबर्स, ये भी क्या है, ELECTRONIC SPREADSHEET है। तो अभी हम यूज करके देखेंगे, मैं अभी दोनों इंटरफेस आपको दिखाऊंगा, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का भी, libreoffice calc का भी और open office Apache open office Calc का भी इंटरफेस आपको दिखा दे रहा हूँ। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं लिब्रे ऑफिस। तो मैं चला जाता हूँ डेस्कटॉप में। ठीक, डेस्कटॉप में जाने के बाद यहाँ पे मेरे पास है लिब्रे ऑफिस, इसको मैं ओपन करता हूँ। जैसे ही लिब्रे ऑफिस ओपन होगा तो इस तरीके से मेरा जो लिब्रे ऑफिस है वो ओपन हो गया। तो लिब्रे ऑफिस में हमको यूज करना है Calc SPREADSHEET. ठीक, इसके ऊपर एक बार आपको सिंपली क्लिक करना है। यहीं पे सारे एप्लीकेशन आपको शो होते हैं, राइटर का भी, Calc का भी, सारे एप्लीकेशन शो होते हैं। लेकिन अभी हमको यूज करना है Calc SPREADSHEET. तो Calc SPREADSHEET के ऊपर हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने एक जो है क्या आ जाएगा, Calc SPREADSHEET ओपन हो जाएगा। ठीक, तो आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा Calc SPREADSHEET जब ओपन होता है तो आप देखेंगे यहाँ पे क्या होता है, रोज एंड कॉलम होते हैं, बॉक्सेस होता है, जिसको बोला जाता है Cell. अभी हम डिटेल स्टडी करेंगे। तो अभी मैंने क्या ओपन कर लिया, libreoffice calc ओपन कर लिया। अब मैं ओपन करके देखता हूँ ELECTRONIC SPREADSHEET का दूसरा एप्लीकेशन, वो है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010। मेरे पास 13 भी है, तो मैं यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010 ओपन कर लेता हूँ। तो इसमें भी देखेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010 भी ओपन होने के बाद आपको दिखाई देगा कि इसमें भी क्या होते हैं, सेल्स होते हैं। ठीक, तो आपको याद रखना है जहां भी आपके क्या हो, रो एंड कॉलम से बना हुआ क्या हो, सेल्स हो, सीट्स हो, तो उसको क्या बोला जाएगा, ELECTRONIC SPREADSHEET बोला जाएगा। आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा कि आपके बॉक्सेस जैसे दिख रहा है। ठीक, तो आप जो भी डेटा इंटर करेंगे इस बॉक्सेस में करेंगे। फिर इसके अलावा मैं थर्ड एप्लीकेशन ओपन कर ले रहा हूँ कि वो है ओपन ऑफिस। तो ये ओपन ऑफिस के अंतर्गत आपको यहाँ पे मिल जाएगा SPREADSHEET. हमको तो यूज करना है लिब्रे ऑफिस राइटर, लेकिन मैं इंटरफेस आपको दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको तीनों का इंटरफेस अगर आप देखते हैं तो तीनों में का काम सेम है, भले फॉर्मूला या फिर उसके इंटरफेस अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन तीनों का काम करने का तरीका क्या है, सेम है। ठीक, तो आप देखेंगे तो तीनों का काम करने का तरीका सेम है। मैं तीनों एप्लीकेशन को ओपन कर लिया। यहाँ पे जो है सबसे पहले आपको ऊपर दिख रहा है ये है आपका लिब्रे ऑफिस। ठीक, इसमें भी आपके रोज एंड कॉलम आपको दिखाई दे रहा है। फिर उसके अलावा जो है मैंने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010 ओपन किया, ये भी वैसी है, नेम अलग होगा लेकिन काम सबका क्या है, सेम है। फिर इसके अलावा अपाचे ओपन ऑफिस मैंने ओपन किया, ओपन ऑफिस Calc, तो ये इसका भी काम क्या है आप देखोगे तो इसमें भी क्या होते हैं, सेल्स होते हैं, ठीक। तो इस तरीके से जैसे जनरली हम अभी सिक्स टू एट को पढ़ा रहा हूँ तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पढ़ाऊंगा मैं, ठीक। फिर नाइन्थ में पढ़ रहे हैं तो हम पढ़ रहे हैं अभी नाइन्थ में हम मैं पढ़ा रहा हूँ आपको लिब्रे ऑफिस पढ़ा रहा हूँ, लिब्रे ऑफिस राइटर। और वही टेंथ का सिलेबस देखोगे तो अपाचे ओपन ऑफिस है। तो इसलिए मेरे को तीनों एप्लीकेशन को यूज़ करना पड़ रहा है, तो जिसमें जो रिक्वायरमेंट है उसको अभी हम यूज़ करेंगे। तो अभी हम देखते हैं लिब्रे ऑफिस राइटर, बाकी एप्लीकेशन को मैं अभी क्लोज कर दे रहा हूँ, ठीक। तो अभी हमें यूज़ करना है, तो देखिए इसके इंटरफेस को सबसे पहले हम समझ लेते हैं, ठीक। इंटरफेस कौन कौन सा है आपके बुक के हिसाब से ही हम इसको स्टडी करते हैं पहले। तो अभी हमने देखा कि कैसे ओपन करना है, ठीक। तो हमने क्या कर लिया, लिब्रे ऑफिस जो राइटर है, जो कैल है उसको ओपन कर लिया। तो यहाँ पे दिखा दिख रहा होगा there are the various type of spreadsheet application developed by the various software corporation. जैसे कई सारे कंपनी है उन्होंने अपने अपने नाम से अलग अलग जो है क्या बनाए हैं, electronic spreadsheet बनाए हैं। उसी में लिब्रे ऑफिस Calc जो है वो लिब्रे ऑफिस का क्या है, इलेक्ट्रॉनिक शीट एप्लीकेशन है। फिर इसके बाद स्टार्टिंग लिब्रे ऑफिस Calc अगर आप देखेंगे तो ये लिब्रे ऑफिस Calc का यूज़ जो है लाइनेक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में भी यूज़ किया जाता है, जिसका लाइनेक्स का ऑपरेटिंग सिस्टम है वन टू, ठीक। हम लोग जो यूज़ कर रहे हैं वो माइक्रोसॉफ्ट क्या है, माइक्रो जो माइक्रोसॉफ्ट का विंडो एट है या फिर विंडो सेवन यूज़ कर रहे हैं, विंडो टेन यूज़ कर रहे हैं, तो ठीक है। तो अभी हमको यूज़ करें माइक्रोसॉफ्ट। इसके अलावा भी कई ऑपरेटिंग सिस्टम आते हैं, उसमें होता है लाइनेक्स। तो लाइनेक्स में भी लिब्रे ऑफिस राइटर को क्या किया जा सकता है, यूज़ किया जा यूज़ किया जा सकता है। तो यहाँ से हमको स्टार्ट कर लेना है। स्टार्ट करने का तरीका सेम बताया मैंने कि जैसे ही मैंने लिब्रे ऑफिस राइट को क्या किया, ओपन किया, तो हमारे सामने कई सारे एप्लीकेशन आ गए, ठीक। तो उसमें आपका हमने क्या ओपन किया, लिब्रे ऑफिस Calc ओपन कर लिया। कैल ओपन होने के बाद हमने क्या देखा, एक इंटरफेस आया कि हमने जैसे ही ओपन किया तो हमारे सामने ये ऐसा इंटरफेस आ गया। तो देखिए यहाँ पे क्या क्या आपको दिखाई शो हो रहा है। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि सबसे ऊपर में यहाँ पे दिख रहा है क्विक एक्सेस टूल बार, ठीक। सबसे ऊपर में यहाँ पे क्या मिल रहा है, क्विक एक्सेस टूल बार मिल रहा है। फिर इसके बाद यहाँ पे टाइटल बार आता है, अगर आप जिस नाम से सेव करोगे उस नाम से टाइटल बार आ जाता है। फिर अलावा इसके अलावा जो है आप यहाँ पे राइट साइड में दिख, दिख रहा होगा कि ये आपका क्या है, कंट्रोल बटन होता है, ठीक। ये वाला जो है आपका कंट्रोल बटन होता है। फिर इसके अलावा जो है यहाँ पे रिबन होता है, ठीक। ये वाला जो एरिया है इसको बोला जाता है रिबन, ठीक। फिर उसके अलावा जो है ये कुछ मेन्यूज बार होते हैं। मैंने बताया था कि एडिट से लेकर यहाँ पे हेल्प तक का एडिट आपका क्या है, मेन्यूज बार है। मेन्यूज बार के अलावा जो है आप यहाँ पे देखेंगे तो ये आपका कहलाएगा, ये ये कहलाएगा स्टैंडर्ड टूल बार, ये वाला एरिया स्टैंडर्ड टूल बार। फिर इसके अलावा जो है ये नीचे वाला जो एरिया जो रहेगा ये इसको बोला जाएगा फॉर्मेटिंग टूल बार, ठीक, अब फॉर्मेटिंग टूल बार तो जनरली इतना जो इंटरफेस आपको दिखाई दे रहा है, इतना जो इंटरफेस रहता है वो सारे एप्लीकेशन में रहते हैं। अब क्या डिफरेंस है लिब्रे, आप जो यूज़ करेंगे Libre ऑफिस spreadsheet में जो है उसमें क्या डिफरेंस रहेगा, तो आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे एक ना आता है नेम बॉक्स, ठीक। फिर उसके अलावा जो है यहाँ पे आता है नेम बॉक्स के अलावा जो है यहाँ पे कुछ फंक्शन आते हैं, ठीक। यहाँ पे फंक्शन, इंसर्ट फंक्शन का ऑप्शन आता है जहाँ से आप फंक्शन को क्या कर सकते हैं, अप्लाई किया जा सकता है जैसे यूज करेंगे। फिर उसके अलावा यहाँ पे आता है फार्मूला बार, ठीक, फार्मूला बार आता है। तो चलिए मैं देख आपको यहीं से आपको Libre ऑफिस से ही आपको दिखा का जो एप्लीकेशन है वहीं से आपको दिखाता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए, ठीक। सबसे ऊपर में दिया रहता है यहाँ पे टाइटल बार, टाइटल बार आपको दिख रहा होगा कि अनटाइटल वन दिया हुआ है, ठीक। हम इसको क्या कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। तो सेव कर, सबसे पहला काम तो मैंने आपको बताया था सेव करना है। सेव करने का इंटरफेस सारे एप्लीकेशन में सेम रहता है। फाइल में जाएंगे, देन यहाँ पे जाके सेव एज में क्लिक करेंगे। सेव एज में क्लिक करेंगे तो आपको ये पूछेगा कहाँ पे सेव करना है। तो हमसे सबसे पहले इसका लोकेशन सेलेक्ट कर लेना है। सपोज मेरे को डेस्कटॉप में सेव करना है तो यहाँ से जाके मैं डेस्कटॉप में सेव कर सकता हूँ। डेस्कटॉप में नेम डाल देता हूँ class 9 के नाम से, class 9 के नाम से इसको डेस्कटॉप में सेव कर रहा हूँ। इसके अलावा कुछ यहाँ पे कुछ उसके बाद क्या करना है, सेव करते समय आपको नेम डालना है। फिर उसके बाद नीचे कुछ ऑप्शन आ जाता है, इसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट है सेव विथ पासवर्ड। अगर आपको पासवर्ड डालना है तो इसमें टिक कर देंगे, अदरवाइज आप अनटिक करेंगे। तो हम यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं सेव विथ पासवर्ड। सेव में जैसे ही हम क्लिक करेंगे ये पासवर्ड पूछेगा, तो यहाँ से हम एक पासवर्ड डाल देंगे 123। फिर उसके अलावा कंफर्म पासवर्ड में जाके 123 फिर से हमने क्या कर लिया, ओके कर देते हैं। तो ये पासवर्ड के साथ सेव हो गया। सेव होने के साथ साथ आप देखेंगे कि ऊपर टाइटल बार में नेम जो है चेंज हो जाएगा, ठीक। आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे class nine dot O D S के नाम से सेव हो गया। तो ओ डी एस एक्चुअल में क्या होता है, इस फाइल का एक्सटेंशन नेम होता है, ठीक। एक्सटेंशन नेम का मतलब होता है कि फाइल को आप जिस नेम से, जैसे फोटो खींचते हैं तो फोटो खींचने का एक एक्सटेंशन नेम होता है डॉट जे पी जी, गाना सुनते हैं तो गाना सुनने का एक एक्सटेंशन नेम होता है डॉट एम पी थ्री, हम वीडियो देखते हैं उसका एक्सटेंशन नेम होता है डॉट एम पी फोर या थ्री जी पी होता है, ठीक। तो वैसे ही क्या होता है, एक जो आप Libre ऑफिस जो यूज़ करते हैं, libreoffice calc, उसका इस, जो spreadsheet का जो एक्सटेंशन नेम रहेगा वो क्या होगा, डॉट ओ डी एस के नाम से सेव करता है, ठीक। फिर उसके बाद आते हैं कि हमने क्या कर लिया, इसको सेव कर लिया पासवर्ड के साथ। उसके बाद आपको यहाँ पे जो बताया गया था कि क्विक एक्सेस टूल बार होता है। फिर उसके बाद इधर कंट्रोल मेन्यू आपको दिख जाएगा कि आपको जो है क्लोज करना है, रिस्टोर करना है कि मिनिमाइज करना है। नीचे यहाँ पे मेन्यूज आ जाते हैं फाइल से लेकर हेल्प तक, ये आपका स्टैंडर्ड टूल बार यहाँ से यहाँ तक। फिर उसके अलावा जो ये फॉर्मेटिंग टूल बार, फिर आते हैं नेम बॉक्स। अब देखिए हमको समझना है नेम बॉक्स होता क्या है। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा नेम बॉक्स में अभी लिखा है ए वन।
ठीक, नेम बॉक्स में आपको दिख रहा होगा कि आपको क्लियर शो हो रहा होगा कि नेम बॉक्स के ऊपर क्या लिखा है, लिखा है ए वन लिखा हुआ है। ठीक, तो ए वन का मतलब क्या हो रहा है कि आप जो जिस बॉक्सेस में हैं, देखिए हमारा जो ये बॉक्स बना है ये बना है ये कॉलम से मिलकर और इधर रो से मिलकर। ठीक, तो कॉलम क्या होता है इसको देख लेते हैं। कॉलम क्या होता है, कॉलम एक क्या होता है, जैसे हम किसी भी Cell को आइडेंटिफाई करना रहता है तो एक Cell का एड्रेस बनता है। तो Cell का एड्रेस कैसे बनेगा, कॉलम वैल्यू के साथ और रो वैल्यू दोनों के मिलने से क्या बनता है, Cell का एड्रेस बनेगा। देखते हैं कैसे बनेगा। सपोज मैं किसी भी Cell के ऊपर क्लिक करता हूँ तो Cell के ऊपर क्लिक किया तो आपको दिखाई दे रहा होगा कि जैसे ही मैंने Cell के ऊपर क्लिक किया तो ऑटोमेटिकली जिस Cell के ऊपर मैंने क्लिक किया उसका कॉलम वैल्यू और उसका रो वैल्यू ऑटोमेटिकली आपको ब्लू कलर के साथ जो है हाईलाइट हो जाता है। तो इससे हमको पता चल जाता है अभी हम जो Cell सेलेक्ट किए हैं उस Cell का एड्रेस क्या होगा, तो वो हो जाएगा डी और इधर से फाइव। तो यही जो आपका Cell का जो एड्रेस रहता है वो कहाँ पे आ जाता है, नेम बॉक्स में आ जाता है। दिख रहा होगा कि अभी आपको डी फाइव दिख रहा है। मैं किसी भी Cell के ऊपर क्लिक करूंगा तो वो Cell का कॉलम वैल्यू और रो वैल्यू क्या हो जाएगा, हाईलाइट हो जाएगा। ठीक, तो आपको याद रखना है कि ये जो आपके आ, जो वर्टिकल लाइंस होते हैं, जो Cell में वर्टिकल लाइंस होगा वो क्या कहलाएगा, वो कहलाएगा आपका कॉलम, और जो हॉरिजॉन्टल लाइन होगा वो कहलाएगा आपका, वो कहलाएगा रो। तो इस तरीके से किसी भी Cell को जब हम सेलेक्ट करते हैं तो Cell का एड्रेस कैसे पता चलेगा, तो वो हमको पता चलता है नेम बॉक्स में। ठीक, तो हम जब भी कोई Cell के ऊपर क्लिक करेंगे तो उसका एड्रेस हमको दिखेगा कहाँ पे, नेम बॉक्स में। ये आपको याद रखना है। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक किया तो सी सेवन, ये भी आपके एग्जाम में प्रैक्टिकली क्वेश्चन पूछा गया, यहाँ तक कि class 9 में भी, कि आपको किसी पर्टिकुलर Cell के ऊपर जो है क्या करते हैं, क्लिक करते हैं तो Cell का एड्रेस कहाँ पे शो होता है, नेम बॉक्स में सेव होता है। अब आता है कि उसके बाद जो है कि जब भी हम किसी Cell के ऊपर क्लिक करते हैं, अब देखिए मैं टाइप किस में कर सकता हूँ, जिस Cell में मैंने क्लिक किया है। जैसे अगर मैं यहाँ पे लिखना चाह रहा हूँ class 9, ठीक, मैं लिखना क्या चाह रहा हूँ, class 9, तो किस Cell में लिख सकता हूँ, जिस Cell को मैंने सेलेक्ट किया है। अब सेलेक्ट किया है वो Cell कैसे पता चलता है, आपको बताया था कि जिस भी Cell के ऊपर हम क्लिक करते हैं वो Cell का एड्रेस तो यहाँ पे आ जाता है, साथ ही साथ वो Cell आपको दिखाई दे रहा होगा कि एक जो है बॉर्डर के साथ, ब्लैक बॉर्डर के साथ आपको शो होना चालू हो जाता है। ये वाला Cell मैंने सेलेक्ट किया सी फोर, तो सी फोर यहाँ पे शो हो रहा है, लेकिन सी फोर के ऊपर में एक ब्लैक कलर का लाइन आपको शो हो रहा है। तो ये जो ब्लैक कलर का जो लाइन शो हो रहा है वो एक्चुअल में क्या कहलाएगा, इसी Cell को एक्टिव Cell कहलाता है। ठीक, जिस Cell को हम करंट में सेलेक्ट करके रखते हैं, जिसमें हम वैल्यू इंटर कर सकते हैं, वो Cell कहलाता है एक्टिव Cell. तो ये मेरा जैसे अभी जो दिख रहा है सी फोर, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ सी फोर, तो सी फोर अभी हमारा क्या है, एक्टिव Cell है। ठीक है, तो एक्टिव Cell का डेफिनेशन क्या होगा, currently selected cell is called active cell. ठीक, जिस Cell का एड्रेस हमको शो होता है नेम बॉक्स में, वो Cell एक्टिव Cell कहलाता है। तो कुछ हमने यहाँ पे जाना कि नेम बॉक्स क्या होता है, जिस भी Cell को हम सेलेक्ट करते हैं उसका एड्रेस जो शो होता है वो शो होता है नेम बॉक्स में।
और जो करेंटली सेलेक्टेड Cell होता है जिसमें हम वैल्यू इंटर कर सकते हैं उसी को बोला जाता है एक्टिव Cell. ठीक, तो इस तरीके से column, combination of column and row से क्या बना, Cell बना। ठीक है, सबसे छोटा यूनिट हुआ रोज एंड कॉलम, और combination and of row and column से क्या मिल बन गया, उससे बन गया Cell. ठीक, combination of row and column से क्या बन गया, Cell बन गया, और बहुत सारे Cell से मिलकर क्या बन गया, ये सीट बन गया। आपको दिख रहा होगा यहाँ पे सीट वन। तो combination of row and column से क्या बना, Cell बना, और कॉम्बिनेशन ऑफ Cell से क्या बना, spreadsheet बना, और कॉम्बिनेशन ऑफ spreadsheet से मिलकर बनता है, जिस नाम से हम इसको सेव किए हैं वो कहलाता है वर्कबुक। तो याद रहे कि सबसे छोटा यूनिट होगा row and column, combination of row and column से क्या बनेगा, Cell बनेगा। जैसे आप एक बॉक्स बोलते हैं, बॉक्स को ही Cell समझो। ठीक है, तो हर एक बॉक्सेस अगर हम बोल रहे हैं वो बॉक्स क्या होगा, Cell होगा, और कॉम्बिनेशन ऑफ बॉक्सेस यानी Cell से क्या बनेगा, सीट बनेगा, और कॉम्बिनेशन ऑफ सीट से क्या बनता है, बुक बनता है, वर्कबुक। जैसे एक एग्जांपल से समझते हैं कि हमारा बुक जो रहता है वो क्या होता है, कई सारे पेजेस होते हैं, तो हर एक पेज क्या कहलाएगा, एक सीट कहलाएगा, और पूरे सीट को जब मिला दिया जाएगा तो क्या बनता है, बुक बनता है। बहुत बेसिक से मैं बता रहा हूँ आपको, बार बार इसलिए मैं रिवाइज कर रहा हूँ तो आपको या, ताकि आपको याद रहे, क्या, क्योंकि हम अभी इसके बहुत सारे ऑपरेशंस हमको करना है, इसमें बहुत सारे Practical हमको करना है, तो हम पहले बेसिक इंटरफेस को हम समझ लेते हैं। आपको बाकी सारा इंटरफेस आपको ऐसी जो है सेम इंटरफेस आपको एम एस वर्ड जो है आपको लिब्रे ऑफिस राइटर में दिख जाएगा, लेकिन आपको क्या समझना है, दोनों में बेसिक डिफरेंस को समझना है कि एम एस जो हम लिब्रे ऑफिस राइटर यूज कर रहे थे वहाँ पे कैलकुलेशन नहीं होता था, यहाँ पे कैलकुलेशन यूज किया जाएगा। यहाँ पे कॉम्बिनेशन, वहाँ पे पेज होता था, यहाँ पे सीट होता है। ये भी आपको पहचानना है कि हम जब यूज करते थे, देखिए मैं यहाँ से न्यू में जाके एक जो है डिजिटल डॉक्यूमेंट ओपन कर लेता हूँ, तो आप देखेंगे कि ये मेरा जो है क्या है, राइटर वाला जो डॉक्यूमेंट है। तो राइटर डॉक्यूमेंट में देखेंगे तो एक ब्लैंक पेज होता है, तो इसको बोला जाता है पेज। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा पेज। लेकिन जब हम आते हैं कि हमने जब क्या ओपन किया कि हमने जब राइटर के अंतर्गत लिब्रे ऑफिस के अंतर्गत Calc को ओपन किया, spreadsheet को ओपन किया, तो यहाँ पे पेज के जगह आ गया सीट। तो दोनों में बेसिक डिफरेंस समझना है। अगर आपको डिफरेंस पूछा जाता है, what are the difference between the जो है राइटर एंड spreadsheet, तो spreadsheet में क्या होता है, सीट होता है, ठीक, जबकि आपके जो राइटर है उसमें क्या होता है, पेजेस होते हैं, ठीक। और यहाँ पे कॉम्बिनेशन ऑफ सीट से क्या बन रहा है, वर्कबुक बन रहा है। वहाँ पे कॉम्बिनेशन ऑफ जो है पेजेस से क्या बनेगा, डॉक्यूमेंट बनेगा, ठीक। आप इसको सेव करोगे तो डॉक्यूमेंट के रूप में सेव होगा। फिर उसके बाद यहाँ पे जो है आप जो है किसमें जो